हाँ तो दोस्तों जैसा कि आपको पता यह कि मैं समय समय पर आपके लिए अच्छी अच्छी पज़िस लेकर आता रहता हूं आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक भोत ही खुब शुरूथ मैटल पजल इस पजल को दो मैटल से जोड़कर बनाया गया है दो अलग-अलग मेटल्स को एक दूसरी के अंदर फसा के ये पजल बनाई गई है और हमारा टास्क ये रहेगा कि हमें इन दोनों मेटल्स को फिर से अलग-अलग करना है एक दूसरी से बाहर निकालना है हाँ तो दोस्तों देखने में ये पजल जितनी सुन्दर लग रही है सोल करने में बड़ी मुश्किल जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं इसे बाहर निकालने की बरपूर कोशिश कर रहा हूं मैं इसे हर एंगल से ट्राइ करता हूं क्या पता ये बाहर निकल जाए ये देखिए आप ये हर जगए अड़ रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेटल की चोड़ाई जादा है मोटाई जादा है और गैप काफी कम है इस गैप के अंदर से ये बाहर नहीं निकल पा रहा है ये देखिए आप मैंने इसे हर एंगल से हर तरीके से बाहर निकालने की कोशिश की लेकिन ये बेटल्स एक दूसरे को छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे मैंने इसे हर एंगल से ठ्राई किया लेकिन मैं ना खान्याब रहा हां तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि कल लगबग एक घंटा ट्राई करने के बाद काम्याब रहा तो चलो मैं आपको भी बता देता हूँ कि इस पाज़ल को चलो कैसे करना है जड़ा गोर से देखिए आंति जुग गैप है उसी गैप कितरू ही यह वार निकलेगा लेकिन इसके लिए हमें इसको इस तरह से भुमाना होगा इस तरह ही अंदर डलेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको समय समय पर ऐसे वीडियो और मिलते रहें सुक्रिया दोस्तों